Friends, आज मैं आपके लिए एकदम आसान सी mithai की रेसिपी लेके आई हूँ। अगर आप पहली बार mithai बना रहे हैं, बैचलर है, बिगनर्स है या फिर छोटे बच्चे हैं, तो भी इस mithai को आप पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। और इस mithai को बनाने के लिए आपको दूध, घी, मावा, मिल्क पाउडर, चाशनी किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इस mithai को आप सप्ताह भर के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। नरम मुलायम मुंह में घुल जाने वाली mithai बनकर तैयार होगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं संगीता sujlekha food corner में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी सूचना आपको आसानी से मिल सके। यहाँ पे मैंने मिक्सी का छोटा वाला जार ले लिया, उसमें तीन चौथाई कप चीनी डाला है। चीनी आप अपने स्वाद के हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर इतना चीनी इस mithai के लिए परफेक्ट है। फ्लेवर के लिए दो हरी इलायची डाल दिया है। अब इसे हमें बारीक पीस लेना है। और ये देखिए, हमने इस चीनी को एकदम बारीक पीस लिया है। तो हमें चीनी का एकदम बारीक पाउडर चाहिए, इसमें चीनी की कोई भी क्रिस्टल नहीं होने चाहिए। तो मैं इसे छान लेती हूँ। हम यहाँ पे bina gas jalaye mithai को बना रहे हैं, तो चीनी के क्रिस्टल अगर mithai खाते वक्त मुंह में आएंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे। अगर आपको ऐसा लगे कि आपकी चीनी अच्छे से पिस चुकी है तब आप उसे छानने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे मैंने आधा कप दूध की फ्रेश मलाई, ताज़ी मलाई ली है। यहाँ आपको दो से तीन दिन का ही मलाई लेना है, ताज़ी मलाई लेना है। ज़्यादा दिन की मलाई ना ले, क्योंकि उसमें खट्टापन आ जाता है, तो फिर उसका इस्तेमाल करेंगे तो mithai अच्छी नहीं बनेगी। अब मलाई और चीनी, पिसी हुई चीनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ी देर, जिससे कि इसमें एक क्रीमी सा टेक्सचर आ जाए। और ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब आधा कप नारियल का बुरादा डाल रहे हैं। अगर आप नारियल का बुरादा नहीं डालना चाहते हैं, आपको पसंद नहीं है, तो आप इसके बदले अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट को भी पीस कर यहाँ पे डाल सकते हैं। चाहे तो आप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे mithai का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पे मैंने भुना हुआ चना लिया है, जिसके छिलके इस तरह से उतरे हुए आपको मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। यहाँ पे आप भुना हुआ चना दाल या फिर सत्तू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक कप हो गया है। तो मैंने जिसमें चीनी पीसा था वही छोटा वाला जार ले लिया है और इसे भी हम बारीक पीस लेंगे। और ये देखिए, हमने इसे बारीक पीस लिया है, तो इसे भी हम छान लेंगे, क्योंकि इसका भी हमें बारीक पाउडर ही चाहिए। तो इस तरह से मैं छान लेती हूँ। मेरा चलनी थोड़ा छोटा है तो मैं थोड़ा थोड़ा करके डालकर इसे हम छान लेते हैं। अगर आपको लगे कि चने अच्छे से पिस चुके हैं, उसमें कोई भी टुकड़े नहीं हैं, तब आपको उसे छानने की भी ज़रूरत नहीं है।
अब चम्मच से एक बार इसे हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अब हाथों से ही इसे हम मिक्स करेंगे, ये हाथों से अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। आप भी हाथों से इसे मिक्स करें। इसे हमें आटे के जैसा मसल मसल कर गूँथना नहीं है, बस हल्के हाथों से मिलाना है जिससे कि इसमें जाली बनी रहे। तो इसका हमें एक हल्का नरम आटा लगा के तैयार करना ही, ना ही ये चिपचिपा होना चाहिए ना ही एकदम कड़ा। तो जितना मेजरमेंट मैंने आपको बताया है उतना ये बिल्कुल परफेक्ट आपका डो बनकर तैयार होगा। अगर फिर भी अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा ड्राई हो रहा है तब आप इसमें थोड़ा बहुत आप मलाई डाल के इसे ठीक कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह का एक चिकना सा डो लगा के तैयार करना है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक का डब्बा ले लिया, इसे हम ऑयल या घी से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। आप जिस चीज़ में मिठाई को सेट करना चाहते हैं आप थाली प्लेट कुछ भी ले सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट को डाल दे रहे हैं, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अब जो डो हमने तैयार किया है उसे इस तरह से इसमें डाल के हाथों से अच्छे से चारों तरफ फैला देंगे और एक चम्मच से इस तरह से इसको दबाते हुए चिकना कर लेंगे। और ये देखिए हमने इसे अच्छे से चिकना कर लिया है। अब इस तरह से चिकना करने के बाद इसे हम आधा घंटा के लिए फ्रिज में रख देंगे अच्छे से सेट हो जाने के लिए। और ये देखिए हमारी मिठाई अच्छे से सेट हो चुकी है। तो चलिए इसे हम डिमोल्ड कर लेते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से निकल गए, बिल्कुल भी नहीं चिपका है। अब मैं आपको इसे कट करके दिखा देती हूँ। तो काटने से आपको लग रहा होगा कि मिठाई हमारी कितनी सॉफ्ट और अच्छी बनकर तैयार हुई है। अब आपको जब भी मीठा खाने का मन हो तो आप बिना किसी झंझट के इस तरह से पाँच मिनट में मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं। और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है, बिना दूध घी मिल्क पाउडर चाशनी की मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। कोई कहेगा कि आपने इसे bina gas jalaye घर पे बना के तैयार किया है। तो उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।